बिहार सरकार को लिखिए कि हम एक साथ परीक्षा लेने में लाचार हैं। फिर उसकी व्यवस्था कैसे होगी? जो हमारे चार साढ़े चार लाख शिक्षक हैं, वे तो आवेदन पत्र भर ही नहीं रहे हैं। और सुना है कि आपने जो वीक्षक के रूप में बहाली की योजना बनाई है, चार साढ़े चार लाख शिक्षकों को छोड़ करके तो आप लाएँगे कहाँ से? अन्य सरकारी दफ्तरों से लाएँगे। क्या उनको इसकी, इसका अनुभव है कि नहीं? पूरा हौच पौच आपने कर दिया है। इसलिए सरकार को इस नियुक्ति नियमावली पर पुनर्विचार करना चाहिए और हमारे पुराने शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दे देना चाहिए। बिहार सरकार की जवाबदेही है कि इस तरह से हौच पौच में, जल्दीबाजी में बिना विचार किए बिहार लोक सेवा आयोग पर लाद दिया, इतनी बड़ी जवाबदेही। एक साथ इतने लोगों के आवेदन आमंत्रित करना और फिर जो परेशान हैं, जो बेरोजगार हैं, उनके भाग्य भविष्य के साथ खिलवाड़ करना कि आपका सर्वर डाउन है। जब आप लाख से ज़्यादा लोगों को इनवाइट कर रहे हैं तो आपको उसके लिए व्यवस्था दुरुस्त करने की जवाबदेही लेनी चाहिए। आप इस तरह से विफल हो गए हैं। बिहार सरकार ने आपको इस तरह से अपमानित किया है। इसलिए आप फिर से बिहार सरकार को लिखिए कि हम एक साथ परीक्षा लेने में लाचार हैं। फिर उसकी व्यवस्था कैसे होगी? जो हमारे चार साढ़े चार लाख शिक्षक हैं, वे तो आवेदन पत्र भर ही नहीं रहे हैं। और सुना है कि आपने जो वीक्षक के रूप में बहाली की योजना बनाई है, चार साढ़े चार लाख शिक्षकों को छोड़ करके तो आप लाएँगे कहाँ से? अन्य सरकारी दफ्तरों से लाएँगे। क्या उनको इसकी, इसका अनुभव है कि नहीं? पूरा हौच पौच आपने कर दिया है। इसलिए सरकार को इस नियुक्ति नियमावली पर पुनर्विचार करना चाहिए और हमारे पुराने शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दे देना चाहिए। इससे दबाव भी घटेगा और जो सातवें चरण तक के अभ्यर्थी हैं, वे भी योग्य शिक्षा पात्रता उत्तीर्ण हैं, उनको भी परीक्षा देने की जो घबराहट है, हड़बड़ाहट है, उनको बंद करवाइए और आठवें चरण से व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त करके परीक्षा लीजिए। कोई बिना विचारे जो करे सो पीछे पछताए। यही हड़बड़ी और अहम, सरकारी अहम, नौकरशाहों का अहम, ये अहम से पूरे बिहार की शिक्षा व्यवस्था को चौपट करने की जवाबदेही तो ग्यारह को पूरे राज्य के हजारों हजार लाख से भी ज़्यादा संख्या होगी। ये हम लोग विधानमंडल के समक्ष बिना शर्त राजकर्म की दर्जा देने की मांग पर प्रदर्शन करने की सारी तैयारी हमारी पूरी हो चुकी है। शिक्षक आ रहे हैं और जो माननीय विधायक हैं, जो माननीय मंत्री हैं, उन पर भी नैतिक दबाव डालेंगे कि आप हमारी मांग को ये चार दिनों के सदन में उठाइए जोरदार ढंग से और सरकार को लाचार कीजिए कि वे मांगने के लिए मंत्री महोदय से हम लोगों की हुई थी, वे सहमत थे वेतन विसंगति दूर करने के लिए, प्रोन्नति के लिए और हम लोगों को एक साथ राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए उनका प्रस्ताव उठा करके फेंक दिया गया मुख्यमंत्री कार्यालय में, वित्त विभाग में। शिक्षा विभाग का कोई प्रस्ताव माना ही नहीं गया। एक तरफा वित्त विभाग में बैठे हुए नौकरशाह और माननीय मुख्यमंत्री के सलाहकार ने सारा विभाग का प्रस्ताव को ठुकरा। सकारात्मक थे, लेकिन उनको इस तरह से अपमानित किया गया और आज तो और रोज़ रोज़ अपमानित किया जा रहा है।